अगर आपको गर्दन और कंधों के आसपास बड़ा दर्द रहता है, हमेशा ये दर्द बना रहता है, तो आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी पांच ऐसे राम बाड योगासनों का अभ्यास जो की बहुत सिंपल तो है ही, बहुत इजी तो है ही, लेकिन उतने ही ज कंधों की आसपास की जो मांसपेशियां हैं, इन में ताकत पैदा करते हैं, इन में फ्लेक्सिबिलिटी पैदा करते हैं, इनका कड़ापन कम करते हैं, बलके इनका अभ्यास जब आप निरंतर करते रहते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा आपके पूरी की पूरी स्पाइनल क पर स्पेशली जो आपकी अपर स्पाइन है उस पर बहुत अच्छा इफेक्ट आता है तो इसके लिए करना क्या है? वीडियो को आपको अंत दग देखना है तसल्ली से क्योंकि सारी टेकनीक में आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगी सिखाऊंगी किस तरीके से सांस लेना ह बस आपको करना इतना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूठ हिस्सा बन जाना है और इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना है क्योंकि इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है नमश्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगा विद शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी सबसे पहले हम अपने नेक रिजन का वाम अप करेंगे जिससे क्या होगा कि हमारे नेक के आसपास की जो मसल्स है ना उनमें थोड़ी गर्माहट पैदा होगी इस गर्माहट से कभी भी आपके नेक के आसपास की जो मसल से इसमें इंजिरी नहीं होगी और साथ ही इनमें स्ट्रेंथ भी डेवलप होगा तो सबसे पहले अप एंड डाउन मुमेंट नेक की तीन बार ये अभ्यास मैं आपको करके बता रही हूँ जब आप इसका अभ्यास करें कम से कम 10 से 15 बार कर लें सास लेते हुए छट की तरफ देखें और घर्दन के सामले बहुत अच्छा की चाओ महसूस करें और सास शोड़ते हुए चिन को वापस से कोलर बोन की तरफ ड्रॉप करें दो बार और सास लें as you inhale look up towards the ceiling और सास शोड़ते हुए वापस से चिन को ऐसे कोलर बोन की तरफ ड्रॉप कर दें सास लें ऐसा अभ्यास बहुत आराम आराम से करें जटका दे के बिल्कुल भी अभ्यास ना करें ऐसे फिर उसके बाद अपने बिना कंधों को उठाए हुए right and left इस तरीके से movement करेंगे सास लें और सास शोड़ते हुए गर्दन को right side ऐसे drop कर दें फिर उसके बाद सास लें और सास शोड़ते हुए left side ऐसे drop कर दें इस तरीके से सास लें सास शोड़े right सास लें और सास शोड़े left एक बार और सारे अभ्यास आपको 10 से 15 बार repeat करने हैं ध्यान दें कि जब ऐसे drop करें तो कंधों को ऐसे ना उठाएं कंधों को बिल्कुल relax रहन दें ऐसे अब imagine करें कि आपको पीछे से कोई आवाज दे रहा है तो आपको पीछे देखना है लेकिन अपनी body को move नहीं करना है तो अपने चहरे को ऐसे घुमाया और right कंधे की तरफ अपने चहरे को घुमाते हुए पीछे देखने की कोशिश करेंगे बिना body को घुमाये हुए सास ले और सास शोड़े पीछे देखे सास ले दो बार और right और दो बार और left सास ले inhale and exhale look left एक बार और inhale and exhale look right ऐसे inhale and exhale look left तो इन movement को देखने में तो आपको लग रहा हो कि बड़े आसान है लेकिन इनसे आपके गर्दन की मान स्पेशियों में मजबूती आती है अब चले करते हैं half rotation कभी भी जब आपको गर्दन और कंधे में अत्यधिक दर्द हो तो कभी भी गर्दन और कंधों का full rotation ना करें इससे आपकी तखलीफ और अधिक बढ़ जाएगी तो आपने क्या किया अपनी चिन को गर्दन की ये वाली जो हड़ी है ना इधर की तरफ ऐसे drop किया फिर उसके बाद ऐसे सामने देखें right side सास ले और सास को छोड़ते हुए ऐसे left side देखा फिर से सास ले left और सास छोड़ते हुए right सास ले right और सास छोड़ते हुए left एक बार और सास ले left और सास छोड़ते हुए right फिर से सास ले right और सास छोड़ते हुए ये हो गया left इसका भी अभ्यास पांच बार, साथ बार, दस बार अभ्यास निरंतर कर लें, जटका दे के बिल्कुल अभ्यास नहीं करना है कि ऐसे ऐसे अभ्यास कर रहे हैं, इससे आपकी तकलीफ जो है बढ़ जाएगी अभ्यास को करके जेंटली अपने गर्दन और कंदों के आसपास की मसल्स को कर लिया है, वाम अभ्यास अपनी नेक की स्ट्रेंद को बढ़ाने के लिए कुछ बेसिक स्ट्रेचेस कर रहे हैं, तो अपने राइट हाथ को ऐसे कान के पास, राइट कान के पास रखा और अपने सर को हम ऐसे पुश कर रहे हैं, लेकिन सर हमारा हमारे हाथ को राइट साइड पुश कर रहा तो एक opposite pressure लग रहा है, इससे strengthening होगी हमारे neck की इस तरीके से 5 count तक hold करें, 5, 4, 3, 2, 1 normal breathing के साथ, इसी तरीके से left भी अभ्यास करेंगे ऐसे, तो आपने गर्दन, सर को हम धकेल रहे हैं, push कर रहे हैं left कंधे की तरफ, लेकिन हमारा हाथ जो है, सर को right कंधे की तरफ ऐसे धकेल र 3, 2, 1, इसी तरीके से आप अपने दोनों हाथ की उंगलियों को ऐसे एक दूसरे के साथ ऐसे फसा लें, और इसको माथे के ऊपर रखें, सर को पीछे धकेलें, लेकिन आपका सर हाथों को आगे की तरफ धकेल रहा है, ऐसे 5, 4, 3, 2, 1, आप चाहें तो इसका अभ्यास 5 से 10 स लेकिन रोक कर भी कर सकते हैं, इसी तरीके से अब सर आप आगे की तरफ धका लगाईए, लेकिन सर आपके हाथ को पीछे की तरफ धका दे रहा है, तो इस तरीके से एक बहुत अच्छा आप एक टेंशन महसूस करेंगे, जो आपके हाथ और सर के बीच में हैं, तो दोनों ह और सास छोड़ दें ऐसे फिर उसके बाद ये तो up and down moment हो गया अब आगे और पीछे ऐसे शोल्डर जो आपके दोनों शोल्डर है वो एक दूसरी की तरफ आना चाहते हैं ऐसे और फिर इसको ऐसे पीछे की तरफ ऐसे forward, backward, forward, backward इस तरीके से अब ये up and down आगे और पीछे forward और backward तो हो गया अब इसको पूरा का पूरा 360 डिगरी रोटेट करेंगे कैसे पहले आगे से पीछे आगे, उपर, पीछे, नीचे, आगे, उपर, पीछे, नीचे, एक बार और forward, up, back, down ये ही अभ्यास opposite side करें नीचे, पीछे, उपर, आगे, forward, down, back, up, forward, down, back, up तो इसका अभ्यास पांस से दस बार करते रहें इससे आपके कंधों के आसपास, गर्दन और कंधों के आसपास की जो muscles हैं उनमें मजबूती आएगी उनमें flexibility develop होगी, mobility develop होगी जिससे की वहाँ पर रक्त का संचार, blood circulation improve होने से जो भी दर्द है वो धीरे-धीरे चला जाएगा अब आएए हम अभ्यास कर रहे हैं योगासनों का सबसे पहला योगासन जो मैं आपको बता रही हूँ ये है उत्तानमंडुकासन इसका अभ्यास जिनको घुटने में दर्द है वो ऐसे ही cross leg position पे बैठे-बैठे करें जिनको घुटने में दर्द नहीं है वो वजरासन में बैठके इसका अभ्यास करेंगे तो इसका अभ्यास करने के लिए आपको करना क्या है कि ऐसे आपको वजरासन में ऐसे बैठना है अब जब आप वजरासन में ऐसे बैठेंगे तो दोनों घुटनों को एक दूसरे के साथ जोड़ा हुआ है अब क्या करेंगे दोनों घुटनों को एक दूसरे से ऐसे दूर करेंगे इस तरीके से और दोनों palms को हमने अपने दोनों घुटनों के ऐसे बीच में रख दिया बीच में रखने के बाद घुटनों को जितना दूर कर सकते हैं उतना दूर करें ऐसे और फिर उसके बाद ऐसे इतनी दूरी पर कर लें और फिर उसके बाद दोनों हाथों को आपको ऐसे T की पोजीशन पे लेके आना है और फिर उसके बाद दोनों हाथों को उठाते हुए अपने right palm को left shoulder blade के उपर और left palm को right shoulder blade के उपर ऐसे रखना है opposite रखना है ऐसे और breathe करते रहेंगे ऐसे नीचे नहीं देखेंगे नीचे नहीं देखेंगे ऐसे सामने देखेंगे और सास लेते और छोड़ते रहेंगे इससे गर्दन और कंथो के आसपास एक extended stretch आता है और पूरी spinal cord जो है उपर की तरफ खिची हुई है जिससे जो vertebras है वो अच्छी तरीके से उसमें खिचाओ आ रहा है और ऐसे breathe करते रहें और कम से कम इस posture को minimum 10 second तो आपको hold करके रखना है और breathing normal रखनी है अब हम अगला अभ्यास कर रहे हैं उत्तान सी सोसन का या इंगलिश में इसे puppy pose कहते हैं इसका अभ्यास करने के लिए आपको वजरासन में ऐसे बैठना है और वजरासन में बैठने के बाद दोनों घुटनो को एक दूसरे से ऐसे दूर करना है कम से कम दोनों घुटनों की बीच में आपकी कमर जितना फासला होगा पीछे जो है दोनों पैर के अंगूठे एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़े हुए होंगे दोनों palms को आपने थाई के उपर रखा अब अपने दोनों हथेलियों को ऐस आपकी हिप ऐसे उठेगी और आपकी हिप जैसे ही छत की तरफ गई आपके चेस्ट को आपको मैट पर ड्रॉप करना है और आपके मैट पर जैसे ही आप चेस्ट ड्रॉप करेंगे ना तो जो आपकी ठुड़ी है चिन है इसको भी आपको आपकी योगा मैट पर ऐसे या 30 सेकेंड इस पॉस्चर को होल्ड करना है, सांसे लेते और छोड़ते रहना है, और फिर उसके बाद हेड अप करना है, और आराम से अपनी योगा मैट पर फिर से बैठ जाना है, आराम से अपने दोनों पैरों को एक दूसरे से दूर करें, और थोड़ा बैठे बैठे ही यासे रेस्ट करें, थोड़ा सा पीछे की तरफ जुक जाएं, लीन बैक हो जाएं, अब हम आगले कुछ पॉस्चर का अभ्यास कर रहे हैं, जो कि हम पेट के बल लेट कर करेंगे, प्रान पोजीशन पे, तो आराम से अपनी योगा मैट पर हम ऐसे लेट गए, अब हम अभ भुजंग आसन या इंग्लिश में इसे सपोर्टेड कोब्रा, या कि फिर बेबी कोब्रा के नाम से भी जानते हैं, तो इसमें क्या करना है, आपकी पैर की एडियों को ऐसे जोड़ना है, और अपने पैर के अंगूठों को ऐसे बाहर की तरफ रखना है, दोनों हथेलियों जैसे हम कोब्रा पोज का अभ्यास करते हैं, तो चेस्ट के साइड में रखते हैं, और अपने माथे को मैट पर ड्रॉप कर देते हैं, तो अब हम क्या करेंगे, यह हमने मेजरमेंट ले लिया, आप सभी अपने हाथ को चेस्ट के साइड में रखें, और अपने सर को ऐसे ड दूसरे हाथ का भी इस तरीके से कर लें अजस्टमेंट करें फिर उसके बाद आपने सर को चाती को ड्रॉप करें अब हम तयार है आसन का अभ्यास करने के लिए सांस लीजिए हेड अप चेस्ट अप और अपनी बॉडी का वेड जो है अपर बॉडी का वेड एलबो पर डालिए और जितना हो सके छट की तरफ देखिए आपके पैर की एडियां और अंगुठे जुड़े हुए हैं पूरी हिप्स की मसल्स को आपने टाइट किया हुआ है और आपके पू से कम 10 सेकेंड या 30 सेकेंड सांसों को लेते और छोड़ते रहिए क्योंकि आपने सपोर्टेट कोब्रा का अभ्यास किया है तो आपको कोई घबराहट होगी नहीं अब हमने यह अभ्यास कर लिया अब हम रेस्ट करेंगे मकरासन में और फिर मकरासन के कुछ वेरियेशन करे क्या करें राइट हतेली को लेफ्ट शोल्डर पर लेफ्ट हतेली को राइट कंधे पर ऐसे रखा और दोनों को इक दूसरे से दूर की जिए यह और अपने चहरे को गर्दन को टर्ण कर दीजिए और कम से कम 10 सेकेंड तग Cambies इस्तिति salary लेट है फिर चहरे को अफ साइड ऐ भुमाया था 10 सेकेंड या 30 सेकेंड ऐसे रोक के रखे ब्रीद करते रहे ब्रीद करते रहे सासों को रोकना नहीं है सासे लेते और छोड़ते रहना है फिर जब लेप साइड हो जाए तो 10 सेकेंड या 30 सेकेंड दूसी तरफ चहरे को भुमा के ऐसे लेते रहे ब्रीद करते र बहुत ही जादा मदद करेगा गर्दन और कंधों के आस-पास की मस्सल्स में जो तनाव है उसको कम करने में क्या करें कि अपने अपने पीछे मत लेके जाएं इसको कंधे को और अपनी कुणी को एक लाइन में रखें फिर क्या करें पैरों को चाहें तो दूर ही रहने दें पैरों का भी कोई कॉंट्रिब्यूशन नहीं है फिर क्या करें अपने right हतेली को right गाल के नीचे ऐसे और left हतेली को left गाल के नीचे ऐसे रख दें इस तरीके से और सामने देखें और अपने चेहरे को एकदम धीला छोड़ दें फिर क्या करें अब धीरे धीरे जैसे आप walk करते हैं उस तरीके से अपने दोनों elbow को ऐसे दूर जाएं अब देख रहें कितना अच्छा एक extended stretch मिल रहा है आपके गर्दन के सामने और पीछे की पूरी की पूरी मांस प्रिशियों पर एक बहुत अच्छा एक खिचाओ महसूस करें गया ऐसे जितना elbow आपकी दूर जा सके उतना elbow आपको दूर रखना है और यहां पर इस पॉ इस तरीके से फिर उसके बाद इसको release कर दे वापस से जो पहला वाला मकरासन बताया था right palm को left shoulder पर left palm को right shoulder पर रखे और elbow को बाहर ही रहने दे वापस से अपनी चेहरे को left shoulder की तरफ left कंधे की तरफ घुमा दिया यहां पर rest करेंगे चाहें तो एक मिनट तक rest कर लें ऐसे ले एक मिनट तीस सेकेंड तक रेस्ट करें अब मैं आपको अगला एक बहुत बेहतरी जो स्ट्रेच है आसन है पॉस्चर है वो सिखा रही हूँ अगर इस आसन का अभ्यास आप करते रहते हैं तो बैक में जो पेन होता है वो भी दूर होगा चेस्ट बहुत अच्छी तरीके से होगी आपका हाट आपके लंग्स आपके सारे इंटर्नल ओर्गंस आपको बहुत थैंक यू बोलेंगे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ आपने अगर यह चीज़ नोटिस की है कि जब आप पेट के बाल लेटे हुए है तो पूरे आंतरिक अंगों पर कितनी अच्छ के रखें ठीक है अब क्या करें अपने पूरे चेस्ट को सर को अपनी मैड पर ऐसे ड्रॉप कर दिया ध्यान कंध्व पर रखिएगा क्या करेंगे दोनों हाथों को ऐसे अपनी बॉड़ी के पीछे लेके जाए और उंगलियों को ऐसे फसाना है है ना ऐसे इंटर्लॉक करन दोनों हथेलियों को बाडी के पीछे लेके गए और उंगलियों को ऐसे फसा दिया और चेहरे को ऐसे ड्रॉप कर दिया अब कंधे को मैंने बोला था देखने के लिए तो कंधे को देखने के लिए देखिए ऐसे पीछे रोल बैक करेंगे कंधों को और फिर चत की तरफ देख 6, 7, 8, 9, 10. Exhale, ओर चमें के साथ यह सारे अभ्यास करेंगे. आपने 10 काउंट तक होल्ड किया, अगर आपसे 10 काउंट ना होल्ड करने आए, तो आप कम से कम 5 काउंट तक होल्ड कर लें. 5 काउंट भी न कैरें, तो 300 काउंट तक होल्ड करें, हो ही नहीं सकती अगर आप यह अभ्यासों को करते रहते हैं हाराम से अपनी योगा मैट पर लेट जाएं कम से कम 5 से 10 मिनट तक ऐसे ही लेटे रहें पूरी बॉडी को रिलाक्स करें धीला छोड़ दें दोस्तों अगर आप भी मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ओनलाइन योगा क्लासेज में इन ओनलाइन योगा क्लासेज को जूम के माध्यम से सुबह 7 बजे से 8 बजे कंड़क्ट किया जाता है और इन online yoga classes के साथ कोई भी जूड सकता है चाहे आप beginner है या already yoga का अभियास कर रहे है या आपको कोई lifestyle disorder disease है हर एक class में जो practices हैं वो अलग-अलग होती है और students के हिसाब से उसको modify किया जाता है ताकि आसानी से वो अभियास कर सके और lifestyle disorder disease जैसे thyroid, diabetes, hypertension, high blood pressure नीद नाने की समस्या, बहुत ही जादा stress होना PCOD, PCOS की समस्या, mild back pain है, knee pain है इन में भी ये yoga classes बहुत ही जादा असरदार है मेरे जो existing student है ना इन yoga भियासों को करते-करते अपनी health condition से तो उबरते ही उबरते हैं बलकि उनकी lifestyle भी पहले से बहुत अधिक बहतर हो जाती है अगर आप जाना चाहते हैं कि इन yoga classes में क्या-क्या सीखने के लिए मिलेगा तो हर दिन आपको अलग-अलग तरीके के yoga, sun, pranayama, meditation, deep relaxation की techniques और साथ ही cleansing technique भी सिखाई जाती हैं जो की मेरी ही guidance में आप सीखते हैं अगर आप सुबह 7 बजे से 8 बजे ये जून classes नहीं जोईन कर पा रहे हैं कोई बात नहीं कुछ recorded session है, कुछ मैंने courses develop किये हुए हैं Yoga for beginners का course या pranayama या meditation का course आप इन courses को purchase करके किसी भी वक्त, किसी भी जगा, कितनी भी बार इन recorded sessions को on करके अपनी practice को अपने हिसाब से अपने घर के comfort में practice कर सकते हैं और जो ये recorded sessions है ना ये भी completely beginner friendly है आप जब इन courses को complete कर लेते हैं तो course के completion का certificate भी आप आसानी से वहीं से download कर सकते हैं तो देर किस बात की? अभी जो मेरी website यहाँ पर मैं share कर रही हूँ www.yogaviddshahida.com इस website पर visit कर लें और अगर आप website पर नहीं जाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो ये whatsapp number शेर किया हुआ है इस whatsapp number पर एक whatsapp कर दें ताकि आपको class और courses के बारे में सारी की सारी जानकारी भेज दी जाएं तो देखा आपने step by step मैंने कितनी आसानी से इन सभी योगासनों का अभ्यास आपको सिखाया आशा करती हूँ सभी योगासन आप अच्छी तरीके से सीख गए होंगे और अब आपका cervical का जो pain है वो आपको परिशान नहीं करेगा अगर आप चाहते हैं future में किसी topic पर मैं वीडियो बनाऊ आपके suggest किये हुए किसी topic पर मैं वीडियो बनाऊ तो मुझे नीचे comment करके जरूर बताइएगा मुझे बहुत खुशी होगी आपके suggest किये हुए topic पर वीडियो बनाके अगली वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी तब तक आप सभी अपना खूशी खयाल रखेगा निरंतर योग का अभ्यास कीजीएगा और अपने परिवार का धियान रखे अगली वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा इस वीडियो को भी लाइक कर दीजेगा और साथ ही मेरी वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों और रिश्टदारों के साथ भी खूब शेयर कीजेगा नमस्ते झाल